प्यारे विद्यार्थियों को एक बार फिर से राम राम साथियों, स्वागत है आप सभी का RAITHAN पर। आप लोगों के 10 मिनट शो में आप लोगों का एक और क्लास आपको साथियों भेजी जा रही है, आपको दी जा रही है, और वो राजस्थानी वेशभूषा। राजस्थानी वेशभूषा में हम सामान्य जाति के वस्त्रों की बात करें तो सामान्य जाति के वस्त्रों में हम लोग पुरुषों के वस्त्र पढ़ चुके थे और अब हम लोग महिलाओं के वस्त्र की बात करेंगे। वस्त्र का मतलब ये नहीं सर हम वस्त्र आते हैं, वो वस्त्र नहीं है जो हम लोग पहनते हैं साहब, ठीक है ना। या आप लोगों को पहले के वस्त्र हुआ करते कुछ ऐसे नाम जो हम लोग नहीं जानते। तो संस्कृति के मुताबिक क्या है वो, वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम लोग बात करें, एक आप लोगों को जरूर सूचना साथियों, जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहा है उसे लग रहा है कि साहब हम लोग बिना पैसे के हम लोग स्टडी करना चाहते हैं, हालांकि ऐसा कोई विद्यार्थी नहीं है जो हजार दो हजार रुपए पढ़ाई पे खर्च नहीं कर सकता, ऐसा नहीं है, ठीक है। प्रत्येक विद्यार्थी ये काम कर सकता है, फिर भी किसी को महसूस हो और जिद भी कर रहा है कि नहीं सर हम तो फ्री में पढ़ना चाहते हैं, तो RAITHAN का ऐप आपको डाउनलोड करना है, फ्री स्टडी मटेरियल में जाना है, समस्त नोट्स आपको ई बुक के रूप में दे रखे हैं। अभी थोड़ी मोबाइल में पढ़ने में दिक्कत तो होगी आप लोगों की, उसके बाद आपको ये क्लासें लगानी है और लगता है सर थोड़े से पैसे खर्च करने हैं तो एक फोटोकॉपी का चार्ज है, आपने पीडीएफ निकलवाई या हमने यहां से प्रिंट करके भेजी, ए वन क्वालिटी में विद स्पाइरल बाइंडिंग के आप लोगों को यहां से भेजेंगे, शानदार, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखें, अच्छी तैयारी के साथ आप आगे बढ़े। समय बार बार आता नहीं है, इतना समय भी हमारे पास नहीं है कि हम लोग हर साल भर्ती देखते रहे। आप बीएड कर ली, बहुत से विद्यार्थी तो बीएड वालों की स्थिति बता रहा हूं आप लोगों को, चालीस साल तक अवरोध नहीं हो जाएंगे तब तो वो लाइब्रेरी में जाते रहते हैं, बोले भर्ती आगे फिर जाते हैं, मतलब अंत नहीं है उसका, ना सामाजिक सुख का आनंद, ना पारिवारिक सुख का आनंद ले पा रहे हो और ना आप पढ़ पा रहे हो। इसलिए इसको एक तरफ कीजिए, साल अच्छी से मेहनत कीजिए, हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो ठीक है, साल में हमें खत्म करना है। हमारे अंदर जो था हमने दे दिया, अब हमारे पास कुछ बाकी नहीं है, जितनी क्षमता थी जितनी ताकत थी हमने लगा दी। ऐसे ठान लेंगे तो आप घर नहीं जाएंगे, नौकरी पे जाएंगे, मेरा वादा है। चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई इस प्रकार की क्लास प्राप्त करने के लिए। हमारे पास साथियों आपके देखो कुर्ती आ गया है, एक शब्द है कुर्ती, कांचली, बंडी, ये शब्द हुआ करते थे पहले के जमाने में। जो माता बहनें हमारे ब्लाउज टाइप में वस्त्र पहनती हैं उन्हें ये नाम दिया है, जो कंधों से लेके आधे शरीर तक ढकने के काम लेती हैं। अब इनमें अगर आंगी शब्द है, बिना बाहों की अगर चोली है, बिना बाहों की चोली है तो वो आप लोगों के आंगी कहलाएगा, ध्यान रखें आप लोग। साथियों दो टुकड़ों को जोड़कर जो पीठ पर तनी, आपने कोई सीरियल देखा होगा महाभारत का, रामायण का, तो एक महिला पात्र पीछे से जब ब्लाउज पहनती है, वो कुर्ती पहनती है, तो पीछे देखो आप लोगों को दो डसों से बंधी होती है वो, और वाकई जो पीठ का रीढ़ की हड्डी वाला हिस्सा है वो दिखाई देता है। तो ऐसे वस्त्र को हम लोग क्या कहते हैं, कापड़ी।
ओढ़नी, लुगड़ी, साड़ी, साथियों कुर्ती, काचली, ब्लाउज के ऊपर पहने जाने वाले वस्त्र है। चाहे लुगड़ी कह दीजिए, ओढ़नी कह दीजिए, साड़ी कह दीजिए, ये सभी के इसी के रूप है। ठीक है, बिल्कुल शॉर्ट में हम लोग चल रहे हैं साहब, इसलिए थोड़ी स्पीड रखेंगे। पोमचा, ये कमल पुष्प के अभिप्राय व्यक्त करने वाली एक ओढ़नी होती है, जिसके किनारे तथा बीच के पुष्प लाल रंग से बनाए जाते हैं तथा धरती गुलाबी पीली होती है। धरती गुलाबी अगर मतलब पीला है, गुलाबी है, तो पुत्र जन्म के समय पीला पोमचा आता है, पुत्री जन्म के समय गुलाबी पोमचा आता है। और ये पोमचा जच्चा के लिए आता है, जिसने स्त्री ने संतान को जन्म दिया है उसे हम लोग जच्चा कहते हैं। पीहर पक्ष से पोमचा आता है, तो गुलाबी पोमचा बच्चे के जन्म समय, गुलाबी पीला पोमचा लड़के के जन्म के समय। और मान लो एक पोमचा और है, आप लोगों को हाड़ौती में प्रचलन है, उसे कहते हैं चीड़ का पोमचा, काला पोमचा। चीड़ का या काला पोमचा साथियों, आपके मान लो कोई महिला है दुर्भाग्यपूर्ण, वो गर्भवती है और उसके पति का निधन हो गया किसी कारण से, तो वो बच्चे को जन्म भी देगी या बच्चा हो गया, कुआ पूजन नहीं हो पाया था, तो वहां सुहागन वस्त्र तो आएंगे नहीं, तो वहां चीड़ का पोमचा, काला पोमचा आएगा या हाड़ौती का प्रचलन में है। देखिए चुनरी जो शब्द है साथियों वो जोधपुर की प्रसिद्ध है। लुगड़ा, वैसे राजस्थान में हर जगह लुगड़ा मिलते हैं, लेकिन राजस्थान में फिर भी लुगड़ा प्रसिद्ध है। पाटोदा के हैं, लक्ष्मणगढ़ तहसील पड़ती है सीकर में, वहां के लुगड़ा प्रसिद्ध है। घाघरा, लहंगा, पेटीकोट साथियों जितना आप लोग जानते हो कि कमर से लेके एड़ी तक का जो वस्त्र होता है उसे हम लोगों ने घाघरा कहा है, लहंगा कहा है, पेटीकोट कहा है। धाबला, ग्रामीण क्षेत्रों में जो ऊनी वस्त्र होता है उसे धाबला कहते हैं। भाई टेलीग्राम पे जाएगी पीडीएफ, raithan के टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखें आप लोग। धाबला ग्रामीण ऊनी घाघरा हो गया। अब होता है चीण। अब देखो ऐसे शब्द दिक्कत करेंगे, आपसे कहेंगे चीण क्या है, तो ध्यान रखें साहब, जो लहंगा होता है उसमें नाड़ा डालने की जो पट्टी होती है उस पट्टी को क्या कहते हैं, चीण कहते हैं। इसी प्रकार से हमारी स्कूल जाने वाली बेटियां हैं, बहनें हैं, जो छात्रा हैं, वो जो घघरी वस्त्र पहनती है आधे कमर से लेके आधे घुटनों तक, वो क्या कहलाता है, घघरी स्कूली छात्राओं का। पौरी, दुल्हन द्वारा पहने जाने वाली लाल व गुलाबी रंग की ओढ़नी को पौरी कहते हैं। साथियों सदुआ महिलाओं के लिए जो वस्त्र होता है, क्या कहा मैंने, सदुआ महिलाओं के लिए वस्त्र होता है, वो वस्त्र चिरनोटिया या सालू कहलाता है। तीन वस्त्र आपसे पूछे, अवोचन पूछे, चांदनी पूछे। अवोचन, चांदनी और तिलका, जिस प्रकार से अजरक और मसल्लो हमने मुस्लिम पुरुषों के वस्त्र पढ़े थे, उसी प्रकार से ध्यान रखें आप लोग, तिलका, चांदनी और अवोचन है, ये मुस्लिम महिलाओं के वस्त्र है। कौन से समुदाय के वस्त्र है? जाट समुदाय, राजपूत समुदाय, आदिवासी समुदाय, मुस्लिम समुदाय, इस तरीके से मिलेंगे तो आप लोगों को ध्यान रखना है। बंदेज।
किसी कपड़े को बांधना और रंगना वो बंधेज कला कहलाती है। हालांकि हम राजस्थान की हस्तकला में इसकी बात करेंगे। किसी कपड़े को बांधना और रंगना यानी बांधो और रंगो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? बंधेज कहते हैं। इंग्लिश में उसे हम लोग टाई एंड डाई बोलते हैं साथियों। शेखावाटी में बंधेज का जो प्रमुख केंद्र है वो सीकर है, और बंधेज की सबसे बड़ी मंडी की बात करेगा तो वो जोधपुर में है। जब मंडी जोधपुर में है बंधेज की, ध्यान रखना बंधेज की साड़ियां भी जोधपुर के हैं। अब राजस्थान में कौन कौन सी साड़ी कहां की प्रचलन है वो भी देख लें। वैसे हम हस्तकला में बात करें जब कपड़े से संबंधित कला पढ़ेंगे तब। कोटा डोरिया की साड़ी जो कि केथुन कोटा की है, इसे बनारस से मोहम्मद मसूरिया लाया था। मोहम्मद मसूरिया लाने के कारण इस साड़ी को हम मसूरिया की साड़ी कहते हैं। मोहम्मद मसूरिया लाने के कारण इसे हम मसूरिया की साड़ी कह देंगे। इसे राजस्थान की बनारसी साड़ी भी कहते हैं, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। सब आप कोटा की साड़ी के बारे में जान गए, जानने के मतलब जेनवा, जान गए मतलब जेनवा। तो जेनवा की जो साड़ी प्रसिद्ध है वो कहां की है? दिगोद कोटा की। जेनवा मतलब जान गए, तो जेनवा की साड़ी दिगोद कोटा की। सूट की साड़ियां सवाई माधोपुर में है। ये आपके जोबनेर है, अब नए जिलों के मुताबिक ये ग्रामीण में आएगा। फूल, तो फूल की साड़ियां हैं वो ध्यान रखें आप लोग, जोबनेर की हैं। और जोबनेर कहां पड़ता है? जयपुर ग्रामीण पड़ता है। राजा लोग हैं, राजा का मतलब राजसमंद। राजा लोग चंदन का तिलक लगाते थे और राजाओं की रानियां कम थोड़ी है साहब, साड़ियों पर स्प्रे करती थी। तो राजा से जिला बनेगा राजसमंद। चंदन का तिलक लगाते थे, चूहा चंदन की साड़ियां नाथ द्वारा राजसमंद की है। राजाओं की रानियां कम थोड़ी है, राजा का मतलब राजसमंद, साड़ियों पर स्प्रे करती हैं, स्प्रे पेंटिंग की साड़ियां, इस तरीके याद करेंगे। लहरिया आपको पता है कपड़े पे विभिन्न प्रकार की आड़ी धारियां होती हैं, सतरंगी लहरिया, पंचरंगी लहरिया। अगर आपसे पूछे राजस्थान में समुद्री लहरिया कहां का प्रसिद्ध है तो आप उत्तर देंगे जयपुर। अगर वो लहरिया है वो इस तरीके से चला और एक दूसरे की धारियों को काट गया, एक दूसरे को धारियों को काट गया तो ध्यान रखना मोसड़ा कहलाएगा। अब हमारे पास चुनरी है और धनक है। अगर हमारे पास छोटी छोटी बूंदों की कढ़ाई होगी, छोटी छोटी बूंदों की, तो वह चुनरी होगी। अगर इन बूंदों का आकार थोड़ा बड़ा हो गया और चौकोर हो गया तो धनक कहलाएगा। बूंदों के आधार पर बने डिजाइन को चुनरी कहते हैं, जोधपुर प्रसिद्ध है। लेकिन अगर बड़ी बड़ी चौकोर वाली बूंद बना दी तो वह धनक कहलाएगा। गोटा कोई भी कपड़ा होता है, कपड़े पर जो बॉर्डर होता है, इस बॉर्डर को यहां एक पट्टी लगा देंगे, इसे हम लोग गोटा कहते हैं। और राजस्थान में विभिन्न प्रकार के गोटे हैं, जैसे गोटा, किरण, लप्पा लप्पी, किरण, बाकड़ी, गोकरू, बादले, मुकेश, बेल, नकाशी, ये सब गोटे के प्रकार हैं। और राजस्थान में गोटे के जो निर्माण के प्रमुख केंद्र हैं वो खंडेला सीकर और आप लोगों के बिन्हाय अजमेर वाला इलाका है साथियों। तो ये चीजें आप लोगों को ध्यान रखने के साथ बिन्हाय आप लोगों को ब्यावर में जाना चाहिए जितना मुझे लग रहा है।
तो इस तरीके से आपको तैयारी करनी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप लोग घंटे वाला निशान दबा दें, दबा लें ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुंचता जाए। अगली जो हम लोग वेशभूषा में बात करेंगे वो जनजातियों के वस्त्रों की बात करेंगे, वो एक क्लास में कर जाएंगे। तो आपको कैसा लगा हमारा प्रयास वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और फिर स्टडी मटेरियल में जाके raithan के नोट्स जरूर पढ़ें। आप सभी भाई बहनों को राम राम साहब, धन्यवाद।